कर दोस्तों कई बार चानेन जाने में हमकिसे अपने फ्रैंड के साथ डिलेटिव के साथ एक किसी और के साथ डैक्टर की बन जाते है हमய स्टाटिंग तो कर लेते हैं लेकिन हमें पार चलता यारब डिस्प्यूट होगया है मैं अब एससेट नहीं जा सकता प्रॉब्लम क्या आती है कम्पनी का बोर्ड डिजलुशन मनता है और दूसरा डियक्टर अपने डेस्टी लगा के रिजाइन दिलवाता है कई बार डिस्पूड राता हूं कहता है मैं तुरको कुछ भी नहीं करने दूँगा और मैं जो दूसरा बंदा है वह चाहता है कि मैं कम्पनी में डेक्टर से रिजाइन देदू तो आप इंडिपेंडेंट एज डेक्टर कमने से कैसे रिमूव हो सकते हैं आज मैं आपको तरीका बता रहा हूं बहुत ही सिंपल है तीन स्टैप के अंदर है डेक्टर का रिजाइन खुद कैसे होगा तो तो कम से कम चाहिए च सकता है मनेजमेंट से मतलब डेक्टर बैलेंशी नहीं दिखाई डे टुडे अफेर में उससे पोच्छा नहीं गया या रोली नहीं हो ऐसी घूम रहा है या हूज डिमांड है वो चाहता है मैं रिजाइन देना है दूसर डेक्टर कहा रहा है मैं चो गुषनी दूंगा मैं मैं बोर्ड मीटिंग होने दूंगा अब क्या करें आदमी हो अब मैं बताता हूं सिंपल सा स्टैप रिजन करने का माल लिजे सचिन एक कमणी में डियाक्टर सा डिस्प्यूट हो गया अब वो चाहता से निकल जाए लेकिन डिस्प्यूट है उससे अंदर गुसनी निदिय है उसमें भी और जो डिरेक्टर से हैं उसमें भी सीची कर दें बहुत अच्छा रहेगा कि कमणी के ऑफिशली मेली पे मेल कर दे साथ में कि स्पीड पोस्ट जूरू कर दे वो लेटर क्यों कर रहा हूं कि तुमने यह करा सचिन लिखेगा कि तुमने इस अफेर में मुझे इंवार्व निकरा इंकम टेक्स का नोटिस आ गया है टीडेस तुम जमा नहीं करा रहे फाइन्शल इरेगुलेटिस है जो भी है किसी चीज में जो डिसेन हुआ था नहीं ले पाए त सब्सक्राइब के साथ तीसरे स्टैप और सिंपल सा से की फीस तो सकता जुरूरी है पांस से दसे रूप लगते हैं जिसके अंदर कंप्लीट एडवाइस आती है और पूरा बताता है अब एडवाइस कैसी यह भी समझना जुरूरी है अब लोग ने दोश्टैप समझ हैं जो मैं अपनी हर वीडियो के आखरी बताता हूं हमेशा की सर्वीस जरूरी उसके जिए पूरा प्रसे समझे उससे हर एक चीज के फायदों नुकसान होते हैं कोई आप एक्शन यह जा रहे हैं जलवाजी मत लीजिए क्यों हो सकता है आपकी को लिएटी डियू हो उसके चीज के ईयन असली है कहीं काम काम ठेक्टिस लगाने पड़ते जो दोनूकेस को नहीं पहत पता के वार हम क काम काम नकालगे भी लाते हैं पता वहीं चलता प्रीद करने के बाद चाह्त पर कोई फ्रक नहीं पड़ता आप तब भी उस कम्पनी के मालिक बनी रहते तो उससे को नहीं पड़ेगा आप अपनी चेक कर सकते हैं हर साल कि उसने गलती तो नहीं दी है बने वीदिव बना रखिया है वो देख लीजिए तक है इसके बाद मेरे सिगनेचर या थ्रैसिंटर की वहाब पे कोई भी काम नहीं होगा अगर होगा भी आयम नौट रिस्पॉंसिबल लो क्या करते हैं कर देते हैं के तभी मैं कहता हूं सिए की सर्विस वह आपको पूरी बाप पताएगा छोटी छोटी पॉइंट धान रखेंगा तो को होगा है नहीं होगा अलग मैंटर है पर हमें कम से कम कैजल अप्रोच नहीं रखनी चाहिए इतन वड़ा मैं एक्शन नहीं जा रहे हैं पा मैं देना चाहता हूं मुझे इस कमपनी से बाहर निकाल दीजिए क्यों मैं क्यों कह रहा हूँ बात किसी कमपनी में का दो ड्रैक्टर है यह दूसरे के लिए इंपोर्टेंट है यह तीन है अगर एक ने डिया 11 कर दिया तो minimum requirement कम हो जाएगी उसकी कमपनी भी खराब हो सकती है तो प्रॉब्लम यह है कि आप उसको खुद रिजयन करने से अच्छा तो है mutual understanding से पहले ड्रैक्टर कर लिजिए और इसको रिजयन करा दिजिए ताकि आप भी कमपनी भी चलती रहे अधरवास क्या होगा वह अपने रिजयन करके लिजाएगा और आपकी कमपनी डिफंक् दिएगा प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के प्रैक्टिकल सोलूशन है सिंगल चैनल है जहां पर स्री प्रैक्टिकल बात होती दोस्तों मैं गूगल से कहीं से information लेके यहां पर चेपतानियों कभी और जितना हो सकते इसको शेर कर दिएगा बहुत सारे पेपास केस आते वह कहते सब्सक्राइब करने दे रहा मेरे कुछ जिम्मेदारी भी नहीं है मुझे आफिस बिनाने दे रहा अन्या से सरी मैं डेक्टर बना वाहा हूं और वह कोई कंप्लाइंस भी निकर रहा कहीं मैं डिफॉल्टर नहों जाओं और मेरा भविश्य आगे खराब नहों जाए तो य